रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम आपको ज्योतिष शास्त्र की उन भाग्यशाली राशियों के बारे में बता रहे हैं जिन पर भगवान भोलेनाथ की विशेष कृपा होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि महादेव इन राशि वालों से बेहद अब प्रसन्न हो चुके हैं। इन राशि के लोगों को महादेव की कृपा से आने वाले महीने में बहुत बड़ा लाभ मिलने वाला है। इन राशि के लोगों पर पूरे इक्यावन साल बाद महादेव प्रसन्न हुए हैं। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि आखिर ये राशियाँ कौन सी हैं और इन्हें क्या लाभ होने वाला है। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली राशि है मेष राशि। आपको बता दें कि आपका आने वाला समय बहुत ही अच्छा रहेगा। शिक्षा के क्षेत्र में आप ऊंचाइयों को छुएंगे। घर में कोई मांगलिक कार्य संपन्न हो सकता है। रुका हुआ धन आपको वापस मिल सकता है। आपका आर्थिक पक्ष बेहतर रहेगा। आने वाले महीने में आपको सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। इस राशि के लोगों का भाग्य बहुत जल्द महादेव बदलेंगे। आपको बिजनेस और व्यापार में अचानक से लाभ प्राप्त हो सकता है। आपको अपने जीवन में नए बदलाव देखने को मिलेंगे। आपके वैवाहिक जीवन में सुख शांति बनी रहेगी। दोस्तों, अगली राशि है तुला राशि। बता दें कि आने वाला समय आपके लिए खुशियों की सौगात लेकर आने वाला है। हमेशा कुछ अलग करने की आदत आपको सफलता अवश्य दिलाएगी। नया व्यापार शुरू करने का मौका आपको आने वाले महीनों में मिलेगा। व्यर्थ की चिंताएं और परेशानियां आपके शरीर पर नकारात्मक असर डाल सकती हैं, इसलिए आप अपने निजी जीवन का भरपूर आनंद अवश्य उठाएं। आपको आने वाले समय में भारी धन की प्राप्ति हो सकती है। आपको अपना सच्चा प्यार मिलने की पूरी पूरी संभावना है। घर परिवार में आपकी खुशियों का वातावरण बना रहेगा। दोस्तों, अगली राशि है कन्या राशि। बता दें कि इन राशि वाले लोगों का महादेव की कृपा से सोया हुआ भाग्य चमक उठेगा। यदि आप कहीं पर कार्य करते हैं तो आपको पदोन्नति की प्राप्ति जल्द होने के योग बन रहे हैं। यदि आपका अपना व्यवसाय है तो उसमें आने वाले महीने में आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा। किसी भी व्यक्ति पर आप इस दौरान ज़्यादा भरोसा ना करें। आप सिर्फ और सिर्फ अपने ऊपर ही विश्वास रखें।
अगर आप किसी और पर बिना सोचे समझे विश्वास कर लेती हैं तो इस दौरान आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। इन राशि वाले लोगों को कम मेहनत में अधिक सफलता मिलने मिलने के योग बन रही हैं। आपके जीवन के सभी दुखों का महादेव अंत करेंगे। दोस्तों, अगली राशि है सिंह राशि। बता दें कि आपकी इस दौरान धन संबंधित सभी समस्याएं दूर होंगी। धन आगमन होगा। आपका प्यार पहले से अधिक मजबूत होगा। आपका जीवन साथी आपसे पहले से अधिक प्यार करेगा। नए कार्यों में आपको बच्चों और पत्नी का पूरा सहयोग देखने को मिलेगा। आपकी बुद्धि का विकास होगा और सारे रुके हुए काम पूर्ण और धन में वृद्धि होगी। कामकाज में आपका मन लगेगा और आपको सफलता अपने पास आती दिखेगी। दोस्तों, अगली राशि है वृश्चिक राशि। दोस्तों, अगली राशि है वृश्चिक राशि। बता दें कि अपनी भावनाओं के बारे में जानने के लिए आप समय निकालें। अपने आध्यात्मिक दृष्टिकोण पर विश्वास करें। आपके सपने आपको ताज़ा और सार्थक दृष्टिकोण प्रदान कर सकती हैं। इस दौरान आप रिस्की खरीदारी से बचें और अपने स्वास्थ्य को प्राथमिकता दें। प्राप्त धन को दीर्घकालिक निवेश या खरीदारी के लिए प्रयोग किया जा सकता है। किसी बाधा से निकलना अभी आपके लिए असंभव हो सकता है। ऐसे में आपके दोस्तों या परिवार, खास तौर पर बुजुर्गों की सहायता लें। दोस्तों, अगली राशि है कुंभ राशि। बता दें कि आप अभी पिछले मुद्दे या पुराने निजी मामलों को लेकर चिंतित हैं, इसलिए आप इस समय कम बोलने के इच्छुक रहेंगे। अतीत के बारे में सोचना भविष्य की चिंताओं की जांच करने का अच्छा प्रयास है, किंतु तब तक जब तक आप अपनी ऊर्जा और समय बर्बाद ना करें। अपनी समझ के साथ आप अपनी समझ के साथ अपनी भावनाओं, शारीरिक और वित्तीय मामलों में अपनी सीमाओं को महसूस करेंगे। जल्द ही आपको प्यार, उपलब्धियों और रचनात्मकता को लेकर अच्छे परिणाम हासिल होंगे। महादेव की कृपा से आपको जल्द ही कोई बड़ा धन लाभ हो सकता है। आपके जीवन के सभी नकारात्मक पहलुओं को महादेव दूर करने वाले हैं। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि महादेव की कृपा पाने के लिए कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से ओम नमः शिवाय ज़रूर लिख दें। इसी के साथ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और जितना हो सके इसे अपने व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कर दें।